हाँ दोस्तों नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है देवव्रत अग्रवाल और आप देख रहे हैं asiaTelecom ऑफिशियल चैनल, आपका चैनल। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ बोर्नो, जो बोर्नियो हमारा सॉफ्टवेयर है, स्कीमेटिक टूल टेक्निकल वे में। आ, बहुत सारे बच्चों ने भी वीडियो डाले हुए हैं इस पर और या मैंने देखा, इसलिए मैंने थोड़ा लेट इस पर वीडियो बनाया क्योंकि पहले मैं इस पर रिसर्च कर रहा था। मैंने देखा कि क्या ये वाकई में आपके लिए अच्छा है कि नहीं है। सो, ये एक अच्छा टूल है दोस्तों और इस पर बहुत सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। इस पर हम बात करेंगे, पहला कि कहाँ से डाउनलोड करें, दूसरा कैसे इंस्टॉल करना है, तीसरा कैसे रजिस्टर करना है, चौथा उसके अंदर आपको मिलेगा क्या-क्या टेक्निकल वे में। अगर आप एक टेक्नीशियन हो तो ही ये वीडियो को देखना, अगर आप टेक्नीशियन नहीं हो तो ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है। तो दोस्तों आ, मैं ये शुरू करने से पहले बताना चाहता हूँ कि अगर आपने इससे पहले हमारे कोई भी वीडियो नहीं देखे, आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो देखिएगा मैंने कॉम्बिनेट प्रो पर भी इस पर वीडियो डाला है, काफ़ी अच्छा टूल है। कॉम्बिनेट प्रो पर भी आ जा आप जा सकते हैं और भी बहुत सारे जो स्कीमेटिक टूल हैं मैंने उन पर भी वीडियो बनाए हुए हैं। हमारे क्लासेस के वीडियो हमारे पर बनाए गए हैं, हमारे दूसरे चैनल देवता पर भी जाके आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए अभी बात करते हैं बोर्नियो। बोर्नियो सॉफ्टवेयर में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा। तो देखा जाए तो एक ऐसा सॉफ्टवेयर टूल जो आपको स्कीमेटिक तो दे रहा है, मतलब स्कीमेटिक हो गए कि सर हमें अगर किसी फ़ोन का हमें लाइट डायग्राम या किसी फ़ोन के हमें सर्किट डायग्राम या बक्स लाइन या कोई सी भी लाइन, किसी फ़ोन की मैं बक लाइन या कोई सी भी लाइन हमें अगर ट्रेस करनी हो तो हम कैसे ट्रेस करें, तो उसके लिए हमें चाहिए स्कीमेटिक। स्कीमेटिक टूल तो जैसे कि आपको कॉम्बिनेट भी दे, देता है स्कीमेटिक को, आपको जिन जाओ, आपको वू जिंग हो गया, आपको जेड एक्स डब्ल्यू, ये सारे टूल जो आईफोन और इन सब के लिए बनाए गए हैं। पर अभी खास तौर पे एंड्रॉयड के लिए कुछ, एंड्रॉयड के लिए कुछ ऐसा क्या खास आ रहा था मार्केट में। तो दोस्तों देखा जाए तो आईफोन पे कितने सारे टूल बने हुए हैं। जेड एक्स डब्ल्यू जिसमें आपको सारा लाइनों का डिटेलिंग उसमें दिया हुआ है, उसके पैड के, उसके रजिस्टेंस के साथ। अगर हम बात करें जिनजा हो गया या फिर वू जिंग हो गया, इस सब के ऊपर एंड्रॉयड में क्या, एंड्रॉयड में देखा जाए तो कॉम्बिनेट प्रो आया। कॉम्बिनेट प्रो के साथ जिन जाओ ने भी काफ़ी अच्छा अपने एंड्रॉयड को आपको कितना लेटेस्ट आपके स्कीमेटिक आपको बताए कि उसने सबसे ज़्यादा लेटेस्ट स्कीमेटिक अपडेट किए और उसके साथ जो आर एफ फाइंडर आ गए और भी बहुत सारे ऐसे टूल आए पर वो अपडेट नहीं हुए। मैं अगर सबसे बेस्ट टूल बोलूँगा तो कॉम्बिनेट प्रो सबसे बेस्ट टूल है, जिन जाओ सबसे बेस्ट है। बट अगर देखा जाए तो एफ फाइंडर बहुत ज़्यादा अपडेट नहीं हुआ है अपने लेवल पे जितना लेवल पे होना चाहिए, और सबसे महंगा एक टूल माना गया है। ऊपर से अलग से एक डोंगल चला, हालांकि अब तो ऑनलाइन हो चुका है, अब तो सिर्फ पासवर्ड से ओपन हो जाता है। पर ठीक है, ये वीडियो है, ये जो वीडियो है, ये वीडियो है आपके स्कीमेटिक टूल जो सिर्फ स्कीमेटिक नहीं देता, जो देता है लाइनों की जानकारी, जो देता है सर्किट वे, जो आपको बताएगा कि कौन सी सप्लाई किस कंपोनेंट से होते हुए किस आईसी के पैड पर जा रही है। और यहाँ तक कि ये भी नहीं, मैं इसको पहले ये समझता था, जब मैं इसको पहले देखता था मैं समझता था कि जंपर पिक जैसे है, जंपर पिक क्या होती है, उसमें ये बताया दिया जाता है कि भाई ये लाइन इस लाइन से इस कंपोनेंट के थ्रू सीरीज पैरेलल में जुड़ी हुई है, ठीक है।
तो उसमें ये कॉम्पोनेंट लगा हुआ है, ये लाइन है। बट यहाँ आपको एच डी फ़ोटो में सबसे अच्छा है, सबसे बड़ी बात एच डी फ़ोटो आपको देखने को मिलेगी। दूसरी बात, आपको उस लाइनों की जानकारी होगी, उस लाइनों की उसका, उसका काम उस लाइन पर लिखा होगा। क्योंकि एक सबसे अच्छी बात है कि वो कौन सी लाइन है, क्या वो एक कंट्रोलिंग लाइन है, क्या वो कमांडिंग लाइन है, क्या आपकी वो ई एन सिग्नल वाली लाइन है, या आपकी प्राइमरी वोल्टेज है, या सेकेंडरी वोल्टेज है, या क्या है वो, ये ग्राउंड है, तो जो भी है वो आपको पता चलेगा इस टूल में। तो ये टूल काफ़ी अच्छा है और मुझे लगता है कि अगर आप ये टेक्नीशियन है तो ये टूल ज़रूर परचेस कीजिए। सबसे बड़ी बात आपके दिमाग में होगी कि कहाँ से परचेस करें, इंडिया में कौन बेच रहा है, तो आपको इंडिया में ये टूल देंगे जेड एक्स मलिक सबसे कम रेट पर। जी हाँ, आप इनको व्हाट्सअप कीजिए। अगर आप asiaTelecom के स्टूडेंट हैं तो आप अपना सर्टिफिकेट दिखाइए और साथ में व्हाट्सअप ग्रुप, अगर आप जिस भी आप ग्रुप से जुड़े हुए हैं, अगर आप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो आप इसका फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे। आप अपना व्हाट्सअप ग्रुप और सर्टिफिकेट दिखाइए, आपको मिल जाएगा। जितना भी रेट आप नॉर्मल ले रहे हैं उससे भी कम रेट में। अगर आप सब्सक्राइबर हैं तो आप अपना सिर्फ सब्सक्राइब किया हुआ फ़ोटो दिखाइए तो वो भी आपको कम रेट पे मिल जाएगा। तो नॉर्मली जेड एक्स मलिक इसके इंडिया के सबसे बड़े डिस्ट्रीब्यूटर हैं इस टूल के। आप इनसे बल्क में भी परचेस कर सकते हैं। और दूसरी बात, ये टूल के बारे में आने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, वीडियो बहुत पैसे ही लंबा होने वाला है तो आराम से वीडियो देखिएगा कि अगर आप टूल के डीलर बनना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप इस टूल को बेचें, अगर आपके भी कुछ फॉलोअर्स हैं या आपके, आप भी एक यूट्यूबर हैं या आपके पास भी काफ़ी स्टूडेंट हैं या आप कोई इंस्टीट्यूट वाले अगर कोई वीडियो देख रहे हैं, तो अगर आप इस टूल को डीलर, आप इस टूल को डील करना चाहते हैं अपने स्टूडेंट के लिए, तो आप जेड एक्स मलिक से कांटेक्ट करें और वो बनाएंगे आपको डीलर इस टूल के और डायरेक्ट आप इस टूल को बेच सकेंगे अपने अपने स्टूडेंट को। तो चलिए सबसे पहले आते हैं इस टूल के बारे में। अगर आपको ये टूल डाउनलोड करना है तो आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, मैं कोई भी लिंक नीचे नहीं दे रहा हूँ इस बार, क्योंकि बहुत आसान है। आपको गूगल पे जाना है, लिखना है बोर्नियो, खाली बोर्नियो लिख दीजिएगा और स्कीमेटिक आगे लिख दीजिएगा, सिर्फ इतना, और एंटर कर दीजिएगा। देखिए मैंने लिखा BORNEO SCHMATIC और पहली मुझे वेबसाइट मिल गई है, मुझे क्लिक करना है, मुझे डाउनलोड ऐप पे जाना है और जो भी लेटेस्ट अपडेट होगा हम डाउनलोड करेंगे। तो है डाउनलोड लिंक टू जो कि है सोलह दस बीस का, इसको क्लिक करेंगे तो ये आपको यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। पहले आपको बता देता हूँ कि जब डाउनलोड करेंगे तो हो सकता है ये वायरस दिखाए, हो सकता है ये कीप और डेंजरस फाइल दिखाए, तो आप इसको कीप में क्लिक करना है क्योंकि ये आपके एंटीवायरस का प्रॉब्लम है, ये फाइल वायरस, इस फाइल में कोई भी वायरस नहीं है। अगर तब भी, भी ये फाइल इंस्टॉल करने में दिक्कत आती है तो आप इस फाइल को इंस्टॉल कीजिए, अपना एंटीवायरस को बंद कीजिए, अच्छे से सुन लीजिए, लिख लीजिए, अपने एंटीवायरस को बंद कर दीजिए, डिसेबल कर दीजिए, बंद मत कीजिए, डिसेबल कर दीजिए और सेटिंग पे जाइए, सेटिंग पे जाइए। अगर ये तब की बात है दोस्तों, ये मैं एरर भी बता देता हूँ, ये तब की, ये और ये आपको कोई भी वीडियो में नहीं दिखाई देगा, जो भी बच्चे वीडियो डाल रहे हैं उनके में शायद आपको दिखाई ना दे, पर आप एक काम कीजिए, आप यहाँ जाइए, सेटिंग में जाइए और लिखिए यहाँ पर डिफेंडर का डी ई एफ ए, जैसे आप लिखेंगे वायरस एंड थ्रेट में पहुँच जाएंगे।
सीधा सा सिंपल है, वायरस एंड थ्रेट में आपको जाना है और आपको रियल सेटिंग में क्लिक करना है। आपका सबसे पहला रियल सेटिंग ऑफ होना चाहिए। उसके बाद आप नीचे करेंगे और एक्सक्लूजन्स पे जाएंगे। एक्सक्लूज पे जाने के बाद ऐड रिमूव पे जाएंगे और ऐड एंड एक्सक्लूजन्स के साथ फाइल पे टिक करेंगे। और जहां ये, ये जैसे ही इंस्टॉल करते हैं, देखिए चलिए पहले इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। आ, ये हमारे पास बोर्नियो सॉफ्टवेयर आ गया है। आप इसको ओपन कर सकते हैं डायरेक्टली, मेरे पास ऑलरेडी ओपन हुआ है। सो इसको कुछ नहीं करना है, इसको डबल टिक करना है, स्टैक करना है। स्टैक के टाइम पे आपसे पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड आप यहाँ देख रहे होंगे बोर्नियो फ्लैशर। सो आपने यहाँ पे लिखना है F O R N E O F A L flasher. तो आपने जैसे लिखना है, आप यस टू ऑल करेंगे, ये आपको ईजिली इंस्टॉल हो जाएगा आपके विंडोज सी में। और उसके बाद फिर आपने ये देखना, आपने क्या करना है, ये वाली फाइल को आपने, आपने डेस्कटॉप पर जाना है। देखिए मैं फिर से बता देता हूँ, एक्सक्लूजन पे ऐड एंड एक्सक्लूजन पे जाएंगे, फाइल पे जाइएगा, वीडियो को और पहले कर लीजिएगा अगर आपको दिक्कत हो रही है तो। और इस सेटअप के वाले डॉट ई एक्स सी को आप कर लीजिएगा क्लिक, ये इस तरह से, और इसको कर लीजिएगा इधर ऐड, सिंपल। सो आपको ये ऑलरेडी ऐड है, सिर्फ ये करना है। तो इसके बाद क्या होगा कि ये सॉफ्टवेयर आपका खुल जाएगा, कोई भी एरर नहीं देगा। और अगर ये एरर दे रहा है तो दोस्तों वो जो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर है वो अपडेट, अ, ज़रूर वो आप, अ, आपको इंस्टॉल करना है। आपके अपने कंप्यूटर के, आपके अपने कंप्यूटर में एंटीवायरस को डिसेबल करना है, ऑलवेज रिमेंबर। अब मैं सॉफ्टवेयर को ओपन करता हूं दोस्तों। आ, जैसे कि आप सोच रहे होंगे कि ये फ्री है या फिर ये पेड है, तो ये पेड सॉफ्टवेयर है, ये फ्री नहीं है। हाँ फ्री अब इसको चला सकते हैं, पर कोई भी मतलब नहीं है, सिर्फ एक दो ही डायग्राम उसमें, डायग्राम भी नहीं, एक दो ही सिर्फ फोटो मिलेंगे, जो कि चलाने का भी कोई मतलब बनता नहीं है। पर भी फ्री चलाना है तो आपने इसमें पासवर्ड डालिए डेमो, यूजर नेम डालिए डेमो, और क्लिक करके इसको ओपन कर लीजिएगा। तो देखिए दोस्तों ये ओपन हो चुका है, हमने सेटअप ओपन कर लिया और अब हम इसको करते हैं रजिस्टर। अगर आप, आ, फर्स्ट यूज़र है, अगर आपने अभी तक इसको, आ, ओपन नहीं किया तो सबसे पहले आप इसमें आप नीचे देख रहे होंगे बॉटम में, तो आपको यहाँ पर दो यहाँ पर ऑप्शन दिख रहे होंगे, एक लॉगिन और एक रजिस्टर। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले रजिस्टर पर क्लिक करना है। आ, मैं आपको ये भी बता दूं कि अगर आप इसको फ्री चलाना चाहते हैं तो आप इसको डेमो वर्जन में चलाइए, तो इसका जो पासवर्ड है, आप इसमें यूज़र नेम आपको डेमो लिखना है और पासवर्ड में भी डेमो। सो आपको यहाँ स्क्रीन में दिख रहा होगा D E M O. सो यहाँ पर आपको स्मॉल वर्ड में यूज़ करने हैं दोनों में ही। सो ये आप इसमें चला सकते हैं, बट मैं आपको बता दूं कि आप अगर डेमो चलाते हैं तो उसका कोई फ़र्क, कोई फ़ायदा नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर जितने भी पेजेस जो दिए हैं उन्होंने, जो भी उन्होंने डायरेक्ट सोल्यूशन या जो इस, जो भी उन्होंने सारी चीज़ें बता रहे हैं वो सारी चीज़ें उन्होंने हाइड करके रखी हुई हैं। सो डेमो वर्जन, अ, बेसिकली आपके यूज़ में, किसी के भी यूज़ में नहीं आएगा। अगर आप एक वाकई में रियल टेक्नीशियन है, अगर आप एक काम कर रहे हैं मोबाइल रिपेयरिंग का, या आप सीख रहे हैं, या आप स्टूडेंट हैं, या आप एक अच्छे लेवल पे काम कर रहे हैं, उसको परचेस करके ही करें। और साथ में अगर आप इसको परचेसिंग करना चाहते हैं तो परचेस कीजिए जेड एक्स मलिक से, जो कि इंडिया के सबसे बड़े डिस्ट्रीब्यूटर हैं। और हमारे वीडियो का सब्सक्राइब वाला फोटो, सब्सक्राइब करते हुए इसको फोटो हमारे जेड एक्स मलिक को आप इसको सेंड करें तो आपको मिल जाएगा अच्छा खासा डिस्काउंट। मैं फिर से कहता हूं, अगर आप हमारे स्टूडेंट या बनने वाले हैं तो भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा।
सो, यहाँ पर देखिए रजिस्टर कैसे करते हैं मैं बता देता हूँ। आपने रजिस्टर में जाना है, अपना नाम लिखना है। नाम आपने केवल ज़्यादा से ज़्यादा छः अपने नंबर्स या आपके जो भी वर्ड होने चाहिए वो आप लिखिए। ज़्यादा लंबा नाम आप मत लिखिए, स्पेस मत डालिएगा नाम में। जैसे सपोज आपका नाम है राहुल है तो Rahul one two three, Rahul four five six, जो भी आप एक नंबर और आप एक कैरेक्टर आप यूज़ करना चाहते हैं या आप जो वर्ड यूज़ अल्फ़ाबेटिकल जो वर्ड यूज़ करना चाहते हैं तो वो यूज़ कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस आप पूरा लिखिए, अपनी मोबाइल नंबर आप डालिए, उसमें आप पहले जीरो मत लगाइए, डायरेक्ट मोबाइल नंबर डालिए नाइन वन से, और जो भी नाइन आपका नाइन सिक्स नाइन फोर सिक्स जिससे भी आपका नंबर चालू होता है। और पासवर्ड में आप अपने पासवर्ड डालिए, कम से कम मिनिमम छः अंकों का पासवर्ड आप कम से कम डालिए। और करेक्टर यूज़ कर सकते हैं आप, इसको और अच्छा बना सकते हैं, पर एक छोटा पासवर्ड यूज़ कीजिए, बहुत ज़्यादा बड़ा पासवर्ड यूज़ मत करें। और एक्टिवेशन जो कोड है, तो दोस्तों यहाँ पे जो एक्टिवेशन कोड है वो आपको लेना पड़ेगा जेड एक्स मलिक से, इसको परचेस कर कर, और वो आप जब यहाँ पे डालेंगे और इसको आप करेंगे रजिस्टर, तो ये रजिस्टर सक्सेसफुल हो जाएगा। Register has been success, register has been, the account has been successful, ऐसा करके आपको मैसेज आएगा। फिर आपको जाना है लॉगिंग पर, और जैसे कि आप देख रहे होंगे मेरे लॉगिन पर मेरी आपको आईडी दिखाई दे रही है और पासवर्ड जो मुझे मिला हुआ, जो मैंने यहाँ पर किया हुआ है, तो मैं इसको लॉगिन करता हूँ। यहाँ पर ये इंटरनेट पर चलता है दोस्तों, अगर आपके पास इंटरनेट नहीं है तो आप इसको चला नहीं पाएंगे। ये ऑनलाइन सॉफ्टवेयर है, ऑफलाइन नहीं है। सो देखिए ये ओपन हो चुका है BORNEO SCHMATIC and HARDWARE SOLUTIONS, जो कि रिजाल हमारे आ, आ, इनके जो क्रिएटर हैं इंडोनेशिया के, उन्होंने बनाया। उनकी टीम के लिए सबसे पहले thank you very much sir, आपने इतना मेहनत करके बनाया और सल्यूट करता है asiaTelecom और पूरी टीम उसको कि आप इतना मेहनत कर रहे हैं पूरे आ, कंट्री के लिए। इवन इंडोनेशिया की बात ना करें या अलग-अलग कंट्री में भी ये सॉफ्टवेयर काफ़ी अच्छा बूम कर रहा है इस आज की डेट में मार्केट में। क्योंकि दोस्तों अभी की डेट में मैंने पहले जैसे भी बताया है कि आईफोन में आपको वूजिंग मिल जाएगा, जेड एक्स डब्ल्यू मिल जाएगा, जिन जाओ मिल जाएगा, इतने सारे चाइनीज टूल आपको मिल रहे हैं। ये आपको इंडोनेशिया की तरफ से पहला एक कंट्री एक आपको टूल मिल रहा है जो आपको मिल रहा है BORNEO SCHMATIC and HARDWARE SOLUTION, जो कि सिर्फ और सिर्फ आपके एंड्रॉयड मोबाइल के लिए बना हुआ है। सो, इसमें आपको एंड्रॉयड में देखिए दो यहाँ पे फोल्डर आपको दिखाई दे रहे होंगे, एक मिल रहा होगा स्कीमेटिक और एक हार्डवेयर सोल्यूशन। तो सबसे पहले चलते हैं स्कीमेटिक में क्या है। सो, यहाँ पे टिक करते हैं तो देखिएगा कितने सारे यहाँ पे मॉडल्स आपको दिखाई दे रहे होंगे। तो, क्योंकि दोस्तों इंडिया में बहुत सारे मॉडल्स जो कि यहाँ दिखाई दे रहे हैं वहाँ पे नहीं चलते, जैसे जेड टी ई हमारे यहाँ नहीं आता है, और भी काफ़ी मॉडल हैं जो कि हमारे यहाँ नहीं चलते, जैसे कि पहले ये एडवान हमारे यहाँ नहीं आता है, और भी बहुत सारे मॉडल यहाँ पे दिए हुए हैं। बट हम वो मॉडल की बात करते हैं कि जो हमारे यहाँ चल रहे हैं, जैसे कि लावा हमारे यहाँ चलता है, लेनोवो हो गया, एल जी हो गया, मेजू, माइक्रोमो, Micromax, Motorola, Nokia, Oppo, one plus, one plus के मॉडल देखते हैं। वन प्लस में क्या आपको डायग्राम देखने को मिलेंगे। सो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ओप्पो के मैंने सपोज ओप्पो मैंने क्लिक किया हुआ तो ओप्पो में भी आप देखिए कितने सारे यहाँ पर आपको डायग्राम्स देखने को मिल रहे हैं। साथ में रियलमी सी टू, देखिए इसका रियलमी सी टू का एक आपको अपडेटेड डायग्राम यहाँ पर देखने को मिल रहा है। वन प्लस की बात करेंगे तो one plus three T, one plus five T and one plus six T, कमाल की बात है। पूरे गूगल में आप इसको ढूंढेंगे तो आप इसको नहीं मिलेगा आपको। सैमसंग तो पूरी सीरीज में ही है, जैसे कि आप देख रहे होंगे जे सीरीज की बात करेंगे तो देखिए कितने सारे यहाँ पे मॉडल्स आपको देखने को मिल रहे हैं। टेक्नो आपको देखने को बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि जिन जाओ में टेक्नो नहीं है, वूजिंग में टेक्नो नहीं है। टेक्नो आपको एक चाइनीज एक हैंडसेट माना जाता है, इसलिए इसको उसमें डाला नहीं गया है। तो टेक्नो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। टेक्नो के सारे मॉडल्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जैसे टेक्नो पी फाइव, अगर इसका मॉडल नंबर है जी टू फाइव फाइव। इसमें देखिए चार आपको यहाँ पे पीडीएफ देखने को मिल रहे हैं, एक स्कीमेटिक, एक पीसीबी सब, एक स्कीमेटिक मेन और एक पीसीबी मेन। सो देखिए मैं स्कीमेटिक को ओपन करता हूँ तो ये ओपन होगा। अच्छा, सबसे अच्छी बात यह है कि बहुत फास्ट है, आ, बहुत कम समय में ओपन होता है और नॉन रिस्पॉन्डिंग नहीं जाता है, और zoom zoom in zoom out भी बहुत अच्छे से हो जाता है। आपको सिर्फ कंट्रोल अपना कीपैड, जो आपके कीपैड का है कंट्रोल, उसको आपको क्लिक करना है और उसको दबाना है और अपने माउस को स्क्रॉल करना है। तो स्क्रॉल अप करेंगे तो वो आपका जूम करेगा और स्क्रॉल डाउन करेंगे तो वो आपको जूम आउट करेगा। तो <clears throat> यहाँ पर और आप अलग अलग आप देख रहे हैं टैब खुल रहे हैं यहाँ पर, तो टैब भी यहाँ पर आपको ओपन होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ये तो हो गया स्कीमेटिक। अब दोस्तों मैं सच बताऊं, अगर मैं अपनी पहली प्रेफर करूंगा तो अभी मैं कर लेता हूं ये software BORNEO schematic and hardware solution सबसे बेस्ट मुझे लगा अब तक। और ये है पीसीबी आपकी। अब जैसे सपोज ये आईसी है यू टू जीरो वन, ये एक आपकी पावर आईसी है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पर आ, ये आपका जो आईसी दिया हुआ है यहाँ पर एक नेटवर्क सेक्शन में है, ओके। सो दोस्तों चलिए हम बात करते हैं इस आईसी की। तो ये आईसी है यू टू जीरो वन, ये आपकी नेटवर्क आईसी है। ये आपका मॉडम जिसको हम रेडियो फ्रिक्वेंसी या आईएफ या इंटरमीडिएट फ्रिक्वेंसी हम इसको कहते हैं। ये हमारा एक ऐसा आईसी है जो हमारे एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में कन्वर्ट करता है और इसी को हम डीमॉड्यूलेशन या मॉड्यूलेशन कहते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट आईसी होती है हमारे सिस्टम की। आज ही की बात मैं आपको बताता हूँ, एक सेट बनाया सिक्स से एक डायरेक्ट सोल्यूशन देता हूँ कि अगर आपको कभी आता है बेसबैंड का प्रॉब्लम और बेसबैंड अनऑन आता है, अगर आप फाइल डालते हैं एम टी के, क्योंकि वो एम टी के का सेट है, एम टी के उसमें मीडियाटेक की प्रोसेसर लगा हुआ है। अगर आपको आता है कभी बेसबैंड का कोई दिक्कत एस सिक्स ए में और आपसे नहीं बन पा रहा है फाइल या सॉफ्टवेयर से, तो उसका जो सिक्स वन करके उसकी आईसी है एम टी सिक्स वन, उसकी आर एफ आई सी, उसको चेंज करके दूसरी लगा देना, तो हो सकता है आपका बेसबैंड आ जाए। तो चलिए ठीक है, अब क्यों आएगा, कैसे आएगा, अगर ये जानना चाहते हो तो आपको ज्वाइन करना पड़ेगा asiaTelecom। चलिए बात करते हैं इस इसी के साथ ही क्रिस्टल जो जुड़ा हुआ है V C O twenty six megahertz का जो आपका वोल्टेज कंट्रोल ऑक्सीलेटर जो यहाँ पे जुड़ा हुआ है, किस तरह से ये काम कर रहा है। तो मैं खोलता हूँ स्कीमेटिक और इसके साथ में यहाँ पे देखते हैं कि फाउंड जो हमारे कंपोनेंट फाउंडर है वो किस तरह से काम कर रहे हैं। जैसे सपोज यहाँ पे है यू टू जीरो वन, तो मैंने यहाँ पे सर्चिंग में डालूंगा यू टू जीरो वन और एंटर करूंगा यहाँ पर। तो देखिए मुझे यहाँ पर ये आईसी आ गई है और M T six one double six मुझे आईसी आई है और मुझे यहाँ पे क्रिस्टल दिखाई दे रहा है एक्स टू जीरो वन जिसके आपको चार आपके पैड दिखाई दे रहे होंगे और ये बता रहे होंगे कि किस तरह से ये पैड आईसी से जुड़े हुए हैं। आईसी का पैड नंबर वन और थ्री जुड़ा हुआ है और टू और फोर देख रहे हैं कि आपको किस तरह से यहाँ पे एक अलग कनेक्शन में जा रहा है। तो चलिए ठीक है, ये तो रहा एक स्कीमेटिक का। और भी देखिए दोस्तों स्कीमेटिक में आपको क्या क्या यहाँ पे देखने को मिला। वीवो का आपको मॉडल्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे और भी आप शाओमी के आपको यहाँ पे मॉडल देखने को मिलेंगे और काफी अच्छे हैं। शाओमी में तो इतने सारे लेटेस्ट आपको डले हुए हैं। Redmi Y three, okay, Redmi Y three sound बिल्कुल एक नया साउंड कर रहा है क्योंकि अभी तक मैंने किसी टूल में वाई थ्री का नहीं देखा है। तो लेआउट ओपन करता हूँ इसका। अच्छा, जल्दी खुलता है और फटाक से खुल जाता है और स्मूथ चल रहा है। सबसे अच्छी बात क्या है, स्मूथ ये सॉफ्टवेयर है, काफ़ी अच्छा है। आप इसको खुद चलाएंगे तो आपको पता चलेगा। ये है रेडमी का वाई थ्री। चलिए हम बात करते हैं हमारे पास में सपोज अगर ये कैपेसिटर शॉर्ट जा रहा है C one three zero four, so हम देखते हैं कि ये कैपेसिटर किस काम का है और कहाँ लगा हुआ है। C one three zero four enter मारेंगे तो देखिए कैपेसिटर आ गया है दस माइक्रोफेराड, यहाँ पे टेन वोल्ट आपको झेल सकता है, वीपीएच लाइन में लगा हुआ है और ये लगा हुआ है आपकी चार्जिंग सिग्नल पे। मतलब अगर ये कैपेसिटर शॉर्ट हो जाता है तो आपका फोन तो डेड हो ही जाएगा क्योंकि वो बीपीएच लाइन पे लगा हुआ है। दूसरी बात बता देता हूँ, चार्जिंग सिग्नल पे है और अगर ये लीकेज भी हो जाता है तो फोन डेड हो जाएगा। और इस बूट कैपेसिटर की लाइन पे लगा हुआ है, ये आपको फोन ला सकता है कि चार्जिंग स्टोरेज भी शायद ना हो। सो इसके साथ में प्रोटेक्शन लगा हुआ है दस दस वोल्ट के और आ, इसमें एक जेनर डायोड यहाँ पे पैरेलल यहाँ पे लगाया हुआ है। और ये जो आईसी है दोस्तों, यहाँ पर ये आईसी है P M I six three two, एक आपकी सेकेंडरी पावर आईसी। कमाल की चीज़ है, मज़ा आ गया इस चीज़ को पढ़कर और यहाँ पर बनाकर, क्योंकि अभी क्योंकि ऑफिशियली ये बेच, बेच रहे हैं जेड एक्स मलिक और उनके साथ हम। और अगर आपको परचेस करना है तो आप जेड एक्स मलिक को कॉल करके इसको परचेस कीजिए। दोस्तों ये कमाल की चीज़ है, अगर आपको स्कीमेटिक पढ़ना आता है और हैंड स्किल आता है तो आपको कोई नहीं रोक सकता मोबाइल बनाने से। तो चलिए बात करते हैं, ये तो था स्कीमेटिक, तो एक ऐसी चीज़ है जो हर एक में मिल ही जाएगी, ऑब्वियस है। इसमें क्या खास है तो चलो पर्दा उठाते हैं इसकी तरफ से और हार्डवेयर सोल्यूशन में जाते हैं। तो तीन यहाँ पे सोल्यूशन दिए हैं और आई और I am very confident about myself कि अगर यहाँ पे तीन हैं तो आने वाले समय में यहाँ पर और भी आपको देखने को मिलेंगे, वीवो के भी मिलेंगे आपको अपडेट, क्योंकि जिस तरह से मैंने इनके ऑनर से बात की है डायरेक्टली और मुझे लगा कि यार ये बहुत अपडेटेड बंदे हैं और इनका भी इंस्टीट्यूट चलता है खुद इंडोनेशिया में और काफ़ी अच्छा यहाँ पे टेक्निकल नॉलेज ये रखते हैं। तो हम बात करते हैं ओप्पो में। सो आप देखिए ओप्पो में आपको इतने मॉडल आपको देखने को मिल रहे हैं और उसके साथ सैमसंग में आपको बहुत सारे मॉडल देखने को मिल रहे हैं, शाओमी में भी आपको बहुत सारे मॉडल देखने को मिल रहे हैं। अब शाओमी में सिक्स ए की बात करते हैं और शाओमी में बात करते हैं सिक्स ए और इसमें बात करते हैं कि सपोज अगर मेरा टच स्क्रीन काम नहीं कर रहा है, शाओमी में अगर आपका टच काम नहीं कर रहा है, तो आप कैसे इसको बनाएंगे। तो देखिए, अगर आपका Xiaomi में टच काम नहीं कर रहा, सबसे अच्छी बात क्या है, पहले मुझे लगता था कि जो फोटोज़ यहाँ पे ये दिखाते हैं ये फुल एच डी नहीं है, जंपर पिक की तरह है, और उसको जूम करेंगे तो ये फटेगा पिक्चर। तो देखिए आपको ये डाउट क्लियर कराते हैं। मैं देखिए कितनी जूम कर रहा हूँ और यहाँ पर आप देखेंगे आपको बहुत क्लियर एक एक कंपोनेंट आपको दिखेगा कि कौन सा कैपेसिटर है, कौन सा रजिस्टर है, कौन सा, और इवन आईसीओ के अंदर के बॉल आपको ये दिखा रहे हैं कि कितने जो बॉलों का स्ट्रक्चर है, जो बॉलों का डायग्राम है, जो और किस तरह से आईसी का डायनामिक्स है, तो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको दिखाई दे रही हैं। तो जाते हैं कनेक्टर पे। कनेक्टर पे देखिए सबसे पहले सात नंबर पे एक सप्लाई लाइन जा रही है, वो सप्लाई लाइन है V I O. So V I O की लाइन है 1.8 वोल्टेज। दूसरी जो लाइन है वो 2.8 वीडीडी वोल्टेज की सप्लाई लाइन होगी जो यहाँ हमारे पावर आईसी में जा रही होगी। देखिए और वैसे वी एस वाई 3.7 की यहाँ पे लाइन जा रही है जो कि बूस्ट कॉइल से है, ठीक है। और अगर हम बात करेंगे सत्ताईसवें नंबर की लाइन पे देखिएगा हमारी कौन सी लाइन जाती है, तो ये जाती है हमारी रिसेट की लाइन, जो हमारा टच की लाइन होती है, हमारे इंटरप्टेड की लाइन और हमारी आई टू सी लाइन जिसको S C L O, I to C zero और एच डी ए जीरो हमने कहा, और एक ई एन सिग्नल जो कि 2.8 वोल्टेज के साथ में यहाँ पर एल डी ओ के साथ आपको मिल रहे हैं। सो ये आपको आ रहे हैं पूरे के पूरे सीपीयू से। रेवा। तो आप देखेंगे अगर आपको यहाँ पर 27 नंबर पे अगर आपको कोई रेजिस्टेंस नहीं मिलता है और रेजिस्टेंस मिल गया, अगर आपको वोल्टेज नहीं मिलता है क्योंकि 1.8 वोल्टेज के साथ ये लाइन आती है, तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा, तो ये आपको सीधा सोल्यूशन ले जा रहा है, कहीं नहीं जाना है आपको, आपको जाना है आईसी को रिवॉल्व करना है। अगर आपका टच का आपका टच वर्क नहीं कर रहा है, सिक्स एम एम आपके जो एम आई के six M A touch, Redmi M I के सिक्स एम ए टच वर्क नहीं कर रहा है, और अगर आपने सत्ताईस twenty seven pin number display connector पर अपने रेजिस्टेंस चेक किया कोल्ड टेस्टिंग से, तो आपने देखा कि नहीं आ रहा रेजिस्टेंस, अगर आ भी रहा है और वोल्टेज नहीं आ रहा तो भी आपको इस आईसी को रिवॉल्व करना है। तो ऐसे सोल्यूशंस आपको देखने को मिलेंगे, काफ़ी अच्छे हैं। जैसे ए थर्टी सेवन का सोल्यूशन अगर हम यहाँ पर देखें और चार्जिंग का सोल्यूशन देखते हैं। चलिए चार्जिंग डाटा सोल्यूशन क्या बताता है, हालांकि फ्री में भी दिया हुआ है, फिर भी मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। एफ नाइन रियलमी थ्री, देखिए चार्जिंग का सोल्यूशन आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ से आपको दिख रहा होगा ये आपका एफ पी सी कनेक्टर है जो कि बॉटम बोर्ड कनेक्टर होता है, उसको बी टू बी कनेक्टर भी कहते हैं। और यहाँ से बी बस की लाइन सबसे पहले आपकी इस आ, तीन फिल्टर कैपेसिटर से होते हुए एक मॉसफेट में जा रहे हैं जिसको लैग नंबर वन से होते हुए, और वो बता रहे हैं लैग नंबर फोर से आउटपुट जा रहा है। अगर ये मॉसफेट आपका आ, काम नहीं कर रहा है, क्योंकि मॉसफेट दोस्तों ट्रांजिस्टर है, इसमें ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं और सिर्फ रेगुलेट का काम कर रहा है। रेगुलेट क्या होता है कि अगर हम मान लीजिए चार वोल्टेज को रेगुलेट करें तो वो चार वोल्टेज को स्थिर करके रखता है, उसको फ्लक्चुएट होने नहीं देता है। तो रेगुलेट आपको यहाँ पे कर रहा है ताकि आपके जो आगे का आउटपुट है वो बना रहे, या आगे का आपको जो सप्लाई है या आईसी है जो बनी रहे। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि चार नंबर की पिन से होते हुए और बीच की तीन नंबर की पिन से होते हुए ये सीधा एक बड़े फिल्टर कैपेसिटर से होते हुए वोल्टेज कैपेसिटर जिसको बोलते हैं, एक ओ बी पी ओ आपके ओबीपी सर्किट में जा रहा है, जो कि है ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन आईसी। और देखिए कितना आसान है, अगर ये आईसी निकालेंगे, अगर ये आईसी ख़राब हो जाती है तो आपको सिर्फ यहाँ और यहाँ से, मतलब जहाँ जहाँ उन्होंने लिखा है पैड, वहाँ से वहाँ आपको जंपर लगाने हैं और बहुत आसान आपका काम हो जाएगा। वी चार्ज इन यहाँ पे जा रहा है, जो कि आपकी बी क्यू आई सी में जा रहा है और 24 लाख की B Q I C charging एक D C to D C converter भी है, जिसके आपके एक पिन नंबर वन पे एक बाय कैपेसिटर फिल्टर होकर ये सप्लाई लाइन जा रही है। आउटपुट में बताया गया है कि 13 और 14 नंबर से ये एक फिल्टर होकर वापस जा रहा है और इसके सत्रहवें और इसके जो सोलहवें और पंद्रहवें नंबर से एक बूस्ट कॉइल, जो कि इसके उन्नीसवें और इसके बीसवें और इक्कीसवें नंबर से आपके एक बूस्ट कॉइल के थ्रू सीरीज कनेक्शन होते हुए बीपीएच लाइन बन रही है, क्योंकि ये डीसी टू डीसी कन्वर्टर भी है और यहाँ पे बूट कैपेसिटर भी लगा हुआ है। तो दोस्तों अगर ये बूट कैपेसिटर निकल जाता है तो आपकी चार्जिंग स्टोरेज हो जाएगी बंद। अगर आपको इस चीज़ का नॉलेज नहीं है तो आप ज्वाइन कर सकते हो asiaTelecom, जो आपको सिखाएगा 40 दिन में कमाल का आपको सॉफ्टवेयर, कमाल का हार्डवेयर और हर दिन, हर एक दिन आईसी निकालना लगाना और 10 दिन से ब्लैक पेस्टेड, सोचो 10 दिन। चलिए बात करते हैं Realme 3 में देखते हैं। मान लीजिए लाइट का फॉल्ट आ रहा है, Realme 3 हमारे पास आया है ओप्पो का, और अगर इसमें लाइट का फॉल्ट आया तो इसमें कैसे करेंगे। सो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आईसी दी हुई है, तो उन्होंने क्या दिया हुआ है कि आपकी सेकेंडरी आईसी में लाइट का कनेक्शन दिया हुआ है, जहाँ पे आपको ये डायोड आपको मिल जाएगा, सीरीज कनेक्शन में बूस्ट कॉइल मिलेगा। हर लाइन को बताया गया है, रेड लाइन को उन्होंने 4 वोल्टेज की लाइन जो कि सेकेंडरी लाइन है, वोल्टेज सिस्टम बताया गया है वी एस वाई एस, और ऑरेंज कलर की लाइन, लाइन को उन्होंने बताया गया है कि यहाँ पर ये लाइन जा रही है आपकी एलईडी ए एनोड कनेक्शन, जो कि हमारा एलईडी का एनोड कनेक्शन है, और ग्रीन कलर की लाइन जा रही है L C M C A B C, मतलब कंटेन एडेप्टिव ब्राइटनेस कंट्रोल, जो कि एलसीएम हमारा ब्राइटनेस कंट्रोल करता है, और डायरेक्ट ये कंट्रोल हो रही है आपकी आईसी जो कि लाइट आईसी है, और L C M L E D K one and L E D K two, this is यह हमारा this is this two supplies for to connecting your cathode, ये आपकी कैथोड को कनेक्ट करता है, connecting with cathode directly through your connector F P C connector via this IC. So ये आईसी बहुत सिंपल है, सर्किट है। आप देखिएगा, आपको सबसे पहले चेक ये करना होता है यहाँ पर कि इस कनेक्टर की 2 नंबर की पिन से एनोड की लाइन आपकी यहाँ पर इस कैपेसिटर से बीप दे रहा है कि नहीं दे रहा है। आपको कंटिन्यूटी मोड में रखना है और आपको देखना है कि कंटिन्यूटी आ रही है कि नहीं आ रही है। अगर आपको कंटिन्यूटी नहीं मिलती है तब आपको, क्योंकि देख रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, एक सीरीज में रजिस्टर लगा हुआ है 0 ओम्स का, हो सकता है रजिस्टर ओपन हो जाए। तो यही सारी चीज़ें दोस्तों लाइट नहीं आने का कारण है, डायोड खराब हो जाना, बूस्ट कॉइल खराब हो जाना, लीकेज हो जाना, आईसी खराब हो जाना, इस आईसी के अंदर की सप्लाइयाँ कुछ पानी जम जाना, तो बहुत सारी सप्लाइयों के वजह से लाइट नहीं आ पाती है। सो काफ़ी अच्छा है, यहाँ पर भी नीचे इन्होंने कलर के साथ बताया हुआ है। और दोस्तों मुझे सच बताओ, ये डायरेक्ट सोल्यूशन तो मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि आप सोच रहे होंगे सर इसमें मेरा वाला फ़ोन का तो है नहीं है, पर भैया ऐसा नहीं है, इसमें आपके फ़ोन का नहीं है तो आपके फ़ोन के सीपीयू का तो है। आप उससे जान सकते हो कि भाई आपके फ़ोन का सीपीयू का ये कनेक्शन कहाँ जा रहा है, तो आप अपने फ़ोन का भी ढूंढ सकते हो। बट अगर आप एक इंस्टीट्यूट से सीख कर जाते हो तो मुझे नहीं लगता है कि आपको कुछ ढूँढने की भी ज़रूरत है। ये माइक का सोल्यूशन है रियलमी थ्री का। अच्छा देखिए माइक भी है, स्पीकर भी है और three point five M M jack connector भी है, सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है। और ये आपकी यहाँ पे पावर में भी जा रहा है। अच्छा ये बी पी एच लाइन है, यहाँ पे बी पी एच लाइन में जा रहा होगा। और यहाँ पे 14 वोल्ट रिंगर आईसी लगी हुई है, कमाल की चीज़ है, 14 वोल्ट की रिंगर आईसी यहाँ पे दी, दी, दे दी गई है। और ये आपका क्योंकि ऑडियो आईसी है, आपकी ऑडियो आईसी में जा रहा है। दोस्तों मैं बता दूं कि पावर आईसी है ये, और ऑडियो और पावर एक ही होती है। और यहाँ पर आप जो देख रहे होंगे आपका सीपीयू लगा हुआ है, या आपकी एमएमसी आईसी लगी है। यहाँ पर आपको लगा हुआ, क्योंकि मीडियाटेक का सेट है, ओके, मीडियाटेक, मीडियाटेक का जो सेट है इसमें जो प्रोसेसर लगा हुआ है वो एमटीके का प्रोसेसर लगा हुआ है। यहाँ पर आपकी वाईफाई आईसी दी हुई है, यहाँ आपका पीएफओ लगाया है, यहाँ पर आपका आरएफ रेडियो फ्रिक्वेंसी आईसी है, ये आपका वोल्टेज कंट्रोल ऑक्सीलेटर है। और उसके साथ में यहाँ पर हम देखेंगे ये आपकी सेकेंडरी पावर आईसी है। और उसके साथ यहाँ पे ये आपको जो आईसी दिखाएंगे ये आपके डीसी डीसी कन्वर्टर छोटे से, और उसके साथ ये एलईडी आपको यहाँ पर प्रॉक्सिमिटी सेंसर के साथ में लगी दिखाई दे रही होगी। इसके साथ ये छोटे छोटे एंटीना सॉकेट आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। ये आपके एस्केलेरोमीटर या आपके आरजीबी सेंसर्स आईसियाँ या छोटी छोटी आईसियाँ प्लस ये स्विचिंग आईसियाँ आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होंगी। दोस्तों कमाल का सॉफ्टवेयर है, जितना भी खोलेंगे उतना कम है। चलिए देखते हैं कुछ सैमसंग में किस तरह से यहाँ पर दिया हुआ है। सैमसंग की बात करें तो जे दो सौ पचास की बात करते हैं और यहाँ पर हम देखते हैं टच की हो गया, बैक की हो गया, चार्जिंग डाटा, क्योंकि चार्जिंग का फॉल्ट बहुत ज़्यादा आता है और जनरली लोग डायरेक्ट चार्ज करने से अपने फ़ोन को ख़राब कर देते हैं। और बहुत कमाल का यहाँ पर दिया हुआ है। देखते हैं कि ओके, तो ये जैसे कि मैं सोच रहा था कि मूव भी होता है, रोटेट होता है, आप इसको 80 डिग्री पे या 180 डिग्री या जितने भी आप इसको डिग्री पे रोटेट करना चाहें उतने डिग्री पे रोटेट कर लेते हैं। 90 टू 180 टू 360 डिग्री ये रोटेट हो जाता है, तो उसका ऑप्शन आपको ऊपर दिया हुआ टिक कर सकते हैं आप। उसके साथ ही आप देखेंगे यहाँ पर जो यहाँ पे आपको कनेक्टर दिख रहा होगा वो आपके सेवन पिन का कनेक्टर दिख रहा होगा, जो दूसरे नंबर की पिन है जहां इन्होंने पहला बताया ऑब्वियसली जो कि पहला है वो एनसी की तरह काम करता है। बी बस पाँच वोल्ट इनपुट जा रहे हैं जो कि कैपेसिटर से होते हुए एक ये सेम वही आईसी जो आपका ओवर प्रोटेक्शन वोल्टेज के होते हुए आईसी जा रही है। और ये कनेक्शन रेड कलर का अगर हम बात करेंगे बी बस की चार्जिंग इन पाँच वोल्ट जो कनेक्शन जा रहा है वो कनेक्शन जा रहा है सीधा और सीधा आप देखेंगे इस कैपेसिटर से होते हुए और ये कॉयल से, ये कॉयल यहाँ पे इनपुट कर रही है इस कनेक्शन को, उसके साथ ये आउटपुट निकाल रही है यहाँ से, मतलब इसी आईसी से आउटपुट जा रहा है। आप देखें कि यहाँ पर बहुत सारी अलग अलग सप्लाई यहाँ पर दी हुई है और क्योंकि ये एक यूएसबी आईसी भी है तो इसलिए यूएसबी डाटा प्लस और डाटा माइनस का भी सप्लाई यहाँ पे जा रही है। प्लस अगर आप देखेंगे कि यहाँ पे और भी कनेक्शन यहाँ पे बताया जैसे B P H power, bat ID, क्योंकि बैटरी के कनेक्शन भी यहाँ पर गए हुए हैं। और दोस्तों अगर आप सोच रहे होंगे कि सर्किट से आप सब कुछ सीख लेंगे तो ये भी गलत है। मैं पहले बता देता हूँ कि सर्किट का नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे वोल्टेज चार्जिंग डिडक्शन टर्मिनल हो गए, एलडीओ ड्राइविंग आईसी हो गई, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम इस बी बैट सेंस हो गया, आई सेंस हो गया, ये सारी चीज़ें हमें चार्जिंग में समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चार्जिंग आईसी के कौन कौन सी लगी होती है, बी क्यू या एस एम है या एस एम बी है, या आपकी 20 वोल्ट की बी क्यू है या आपका 24 वोल्ट का बी क्यू है, क्या है आपकी चार्जिंग आईसी, 6 लाख की, 8 लाख की या मॉसफेट है आपकी चार्जिंग आईसी। तो भैया इतनी सारी चीज़ समझने के लिए तो एक इंस्टीट्यूट ज्वाइन कीजिए और अगर हमें ज्वाइन करना है तो नीचे दिए नंबर पे कॉल कीजिए और कनेक्ट कीजिए अपने आप को हमसे और भविष्य के लिए कनेक्ट हो जाइए, क्योंकि हम आपको पहले भी बताते हैं कि एक हमारा इंस्टीट्यूट पूरे इंडिया में जो आपको बुलाता है हमेशा बार बार लगातार हजार बार, और वो बुलाएगा इसलिए क्योंकि ये दोस्तों ये जो वर्क है ये कोई ऐसा वर्क नहीं है जादू फूकने का या मंत्र डालने का कि हमने यहाँ पर मंत्र डाल दिया और एक बार में इतने आप कामयाब बन गए, आप किंग बन गए कि आपने जाके बस मार्केट में आग लगा दी। मार्केट में आग लगाने के लिए बहुत सालों काम करना होता है और उसके लिए प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो कि बार बार करने पर ही आती है। सो, अगर यहाँ ज्वाइन करेंगे तो फ़र्क यही है, फ़ायदा यही है कि जितना भी सीख के गए और जितना भी यहाँ पे जो सीख कर जो भूल गए या छूट गया वो वापस आकर सीख सकते हैं, कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। तो ये है BORNEO SCHMATIC SOFTWARE, काफ़ी अच्छा एक टूल जो कि मेरे को बहुत पसंद आया पर्सनली मैं आपको बोलूँ। और यहाँ पे शाओमी की बात करूँ या यहाँ पे स्कीमेटिक की बात करूँ तो यहाँ पर हर तरह का आपको यहाँ पे सोल्यूशन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब जरूर करके जाना। और ये जो टूल है दोस्तों, इस टूल को मैंने बता दिया कि कहाँ से आपको परचेस करना है। तो आपने गूगल ओपन करना है और आपने लिखना है बोर्नियो और स्कीमेटिक, आपको ये वेबसाइट आ जाएगी। आपने इसे बोर, बोर, बोर्नियो स्पेस स्कीमेटिक लिखना है और आपको फर्स्ट जो आपको लिंक मिलेगी उसको क्लिक करना है और ये आप आ जाएंगे वेबसाइट पर और डाउनलोड ऐप पे क्लिक करके आप इसको क्लिक डाउनलोड कीजिएगा। ये जो यहाँ पे आपको मिलेगा सबसे अपडेटेड आपको वर्जन, वर्जन 1.0, 1.5, ये जो डाउनलोड लिंक 2 में आप इसको क्लिक करना है। जो इसका पासवर्ड है वो है बोर्नियो फ्लैशर। और मैं आपको बता दूं अगर आपको इसको डेमो वर्जन में चलाना है तो आप इसको जो डेमो में यूजर नेम डालेंगे वो डालिए डेमो, और जो पासवर्ड डालेंगे वो भी डालिए डेमो। तो ये आप चला लीजिए। पर यूजर जो आप चलाना चाहते हैं, अगर आप प्रोफेशनल काम कर रहे हो तो डेमो बिल्कुल मत दो, इसको परचेस करो। और मैं फिर से बता रहा हूँ, इंडिया में इससे कम दाम पे कोई नहीं बेचेगा जितना जेड एक्स मलिक बेच रहे हैं। अगर आप asiaTelecom के स्टूडेंट हैं तो उससे भी कम में आप मिलेगा, और अगर आप एक asiaTelecom के स्टूडेंट बनने भी वाले हैं तो भी आपको मिल जाएगा। बट आपको बुकिंग, जिन्होंने बुकिंग कर ली है उनको तो मिल ही जाएगा ऑलवेज। आप भी सुन लीजिए, जो हमारे यहाँ बुकिंग कर चुके हैं तो वो भी परचेस कर लीजिए इसको, क्योंकि आगे जब आप यहाँ आएंगे तो परचेस तो आपको कर, हम करवा ही देंगे, क्योंकि इस सॉफ्टवेयर से आप सीखेंगे बहुत सारी चीज़ें हैं। जिन जाओ हम वैसे ही बेसिकली अपने स्टूडेंट से खरीदवाते हैं, तो इस बार हमने सोचा इस बार क्यों ना बो, बोर्नियो सॉफ्टवेयर हम इसको परचेस कर रहे हैं, क्योंकि इसमें स्कीमेटिक भी पूरे मिल जाते हैं और डायरेक्ट सोल्यूशन भी इसमें मिल जाते हैं। तो कैसा लगा वीडियो आप बताइएगा जरूर, कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो को दोस्तों अपने दोस्तों के साथ अपने फेसबुक अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिए, और जितना हो सकता है टेक्निकल नॉलेज को फैलाइए, क्योंकि ज्ञान बढ़ने से और बांटने से बढ़ता है, अपने पास में रखने से। तो thank you very much, keep updating, keep motivated and keep learning. India का नंबर वन इंस्टीट्यूट कौन है?